फ्रेंड्स, कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब ठीक ही होंगे। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। ये देखो, मैंने पिछली वीडियो में आपको जो है पाँच साल की बच्ची की जो है फुल Patiala salwar जो है cutting कैसे की जाती है वो बताई थी। अब मैंने इसकी जो है आप देख सकते हैं stitching कर दी है। यहाँ मैंने सबसे पहले पट्टी कली स्टिच की है। सबसे पहले दोनों के आसन से आसन आसन से आसन मिलाकर सिलाई डाली हुई है और उसके बाद जो मैंने इनमें पट्टियों के साथ ऐड कर दिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही घेरा इसमें। और मैंने गला जो इसका गोल गला बनाना है पाइपिंग पाइपिंग वाला, तो इसमें चार इंच मैंने नीचे को लिया हुआ है और दो इंच यहाँ से चौड़ाई में लिया हुआ, एक इंच की गोलाई डाली हुई है और मैं इसकी cutting कर दूँगी। सबसे पहले तो मैं इसमें जो है फुल Patiala salwar की चुन्नटें कैसे डाले वो आपको स्टिच करके बताऊँगी। ओके, आप देख सकते हैं ये मैंने जो बेल्ट जो स्टिच कर दिया है, इसमें जो नेफा भी बना दिया है और छः इंच का जो मैंने इसमें कट लगा दिया, छः इंच के ऊपर यहाँ से नीचे थाई ये जो है थाई पर भी मैंने एक कट लगा दिया है। मेरे पास जो ये देखिए जो मेरे मैंने पट्टी ये जोड़ी, ये पट्टा जोड़ा हुआ है सलवार में कलियों के साथ, ये जो मेरा मिड पॉइंट है वहाँ पर यहाँ पर मैं इसमें क्रीज पॉइंट क्रीज की सिलाई लगाऊंगी। आप देख सकते हैं मैंने इसमें जो क्रीज की सिलाई डाल दी ताकि मेरे को प्रेस करते हुए कोई भी दिक्कत प्रॉब्लम ना हो। बेल्ट का थाई है मेरा, यहाँ पर जो मैंने कट लगाया हुआ और ये मेरा ये एक आसन जो मैंने स्टिच किया किया हुआ है कली का, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। इस तरह से एक इंच का इसमें गैप डालकर जो है इस तरह से आपने निशान लगाकर मैंने मेरे को आइडिया है तो मैंने आइडिया से देखिए फोल्ड कर दिया और इसको इसमें सबसे पहले ऐड करूँगी। यहाँ मैंने थाई स्टिच करके अब यहाँ से ये जो मैंने कट लगाया हुआ इसके आगे छः इंच पर तो मैं प्लेटें डालूँगी। यहाँ से मैंने स्टिच करना है दूसरे कट तक। अब देख सकते हैं मैंने पिछले बैक पार्ट का पूरा स्टिच कर दिया है और ये देखिए चुन्नट जो इस तरह से लाई है बाहर को। अब जो मैं इसमें जो है फ्रंट में जो है चुन्नटें डालूंगी वो आपको बताती हूँ। हमने इसमें जो है बहुत ही बड़ी बड़ी चुन्नटें डाली यहाँ से जो इसका मिड पॉइंट है यहाँ से पकड़कर, क्योंकि हमारे पास फुल Patiala salwar का घेरा है इसमें इस तरह से इसको फोल्ड करके ये देखिए इस तरह से ऐड करना है। यहाँ से नीचे देखिए हमारी बेल्ट सीधी है और यहाँ पर फिर इस तरह से रख कर जो है सारी प्लेटें इसी तरह से डालनी है। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताई हुई है कि हम किस तरह से चुन्नटें डालें। आप देख सकते हैं एक तरफ जो मैंने देखिए पूरी जो प्लेटें डाल दी, अब दूसरी साइड में अंदरली साइड को ही इन प्लेटों को डालूंगी। आप देख सकते हैं दोनों साइड से जो मैंने प्लेटें डाल दी है फुल Patiala salwar की। अब जो मैंने इसमें जो है पौंचे ऐड करने हैं, मैंने बुकरम ऐड कर दिए पौंचों में। पौंचे के लिए देखिए जितनी मेरे को चाहिए थी उतनी मैंने डेढ़ इंच ली हुई चौड़ाई में और इसमें इस कपड़ा ऐड किया है। अब इसको मैं इस तरह से रखूँगी।
ये मेरी सीधी साइड है सलवार की और ये भी सीधी साइड को मैं अंदरली साइड को करूँगी और इस तरह से इसके ऊपर से सिलाई डालूँगी। वीडियो नहीं करनी चाहिए। ये देखिए मैंने इसके ऊपर से सिलाई डाल दिया। इस तरह से देखिए दोनों साइड सीधी हो गई हमारी। इस तरह से अब मैं इसके ऊपर से जो है एक एक सिलाई डालूँगी, क्योंकि मैं छोटे से बच्चे के लिए बना रही हूँ तो इसमें ज़्यादा डिज़ाइन नहीं डालूँगी। आप देख सकते हैं पौंचे मैंने रेडी कर दिए हैं छोटी सी बच्ची के। अब मैंने इसमें जो है ढाई इंच पर जो है पौने तीन पौने तीन इंच पर जो मैंने इसमें जो है यहाँ से पौंचे की शेप दे दे देनी है। इतनी जो मूरी रखनी है मैंने इसकी। आप देख सकते हैं फुल Patiala salwar जो है स्टिच हो गई है हमारी। अब जो मैं कुर्ती की stitching करूँगी। ये मैंने जो है कुर्ती का जो चार इंच जो यहाँ पर नीचे को लिया हुआ है, दो दो इंच जो है यहाँ पर जो इसमें चौड़ाई में लिया हुआ और ये देखिए एक इंच की इसमें गोलाई दी हुई है और ये इसकी cutting कर देनी है मैंने इसकी। cutting के बाद ये देखिए मैंने एक साइड इसका शोल्डर स्टिच करना है। स्टिच करने के बाद अब मैंने रेबदार कपड़ा लिया हुआ है, इसकी जो मैं इसमें ऐड करूँगी। किस तरह से करूँगी? ये देखिए मेरी ये उल्टी, ये सीधी साइड है, मैंने उल्टी साइड से जो है इसको इस तरह से डबल करके इस तरह से लगाना है इसको, कपड़े को और सीधी साइड को लाना है तब। आप देख सकते हैं मैंने उल्टी साइड से जो है रेबदार कपड़ा पूरे में लगा दिया। और चौड़ाई में कितना है रेबदार कपड़ा? चौड़ाई में जो मैंने एक इंच लिया हुआ है, देखिए आधा इंच से ज़्यादा होना चाहिए हमारा। अब मैं क्या करूँगी इसको इस तरह से यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा उसको काट कर जो है पहले तो इसमें हल्के हल्के कट लगा लूँगी और उसके बाद जो है इस तरह से इसमें सीधी साइड को इस तरह से सिलाई डालूँगी। बड़ा ही सुंदर लगेगा इस तरह से है ये हमारा गला। आप देख सकते हैं इसमें जो है गला जो बड़ा ही सुंदर लगा, इसमें बाहर को जो है मैंने रेबदार कपड़ा निकाला हो इस तरह से पाइपिंग का। और बाकी stitching मैंने उसी तरह से करनी है जिस तरह से मैंने पिछली वीडियो में भी ये जो मैंने plazo suit बनाया था उसमें की थी, सेम वैसे फिटिंग की सिलाई देनी है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.